पिछले 9 दिन का बहुत अच्छा एक्सपीरियंस रहा। आज आप सब लोगों की जीत हुई है, बहुत सारे लोगों की जीत हुई है, केवल और केवल दिल्ली नहीं, इसमें पूरे देश के लोगों ने, बहुत सारी पार्टियों ने, सबने सहयोग किया। हम लोग तो 4 लोग अंदर थे, हम 4 लोगों के बैठ जाने से कुछ भी हिलने वाला नहीं था। ये तो आप लोगों ने बाहर जो करिश्मा करके दिखाया, जिस तरह से आप लोग, जिस तरह से जन सैलाब सड़कों के ऊपर उतरा, 2 बार, एक बार तो जो एलजी हाउस पे मार्च किया गया और दूसरा जो प्रधानमंत्री आवास तक मार्च किया। जिन जिन लोगों ने सड़क पे उतर के उस दिन उसमें हिस्सा लिया, एक तरह से ये जनतंत्र की लड़ाई बनती जा रही है। हम लोग ये तो कह सकते हैं कि दिल्ली का ढांचा थोड़ा सा अजीब है गवर्नेंस का, दिल्ली सरकार की बहुत सारी पावर्स नहीं है। एक तो पहले से ही शीला दीक्षित जी के टाइम में दिल्ली आधा राज्य होता था, मोदी जी ने उसको 10% राज्य बना दिया, आधा भी नहीं छोड़ा। जो थोड़ी बहुत पावर थी वो भी सारी छीनते जा रहे हैं। वोट तो ये कह के लेके गए थे कि पूर्ण राज्य का दर्जा देंगे, लेकिन पूर्ण राज्य तो बहुत दूर की बात है, जितना थोड़ा बहुत था वो भी सारा छीनते जा रहे हैं। लेकिन इस दौरान 2-3 चीजें हुई। एक तो पूरे देश के सामने मोदी सरकार किस तरह से जनतंत्र का गला घोटने में लगी हुई है, ये बहुत साफ साफ सबको नजर आने लगा कि भाई एक देश की राजधानी दिल्ली के अंदर अगर प्रधानमंत्री आईएएस अफसरों की हड़ताल करवा रहा है, ये तो बहुत दुख की बात है। मतलब कोई कितना भी, हम कोई हिंदुस्तान पाकिस्तान थोड़ी है, इसी देश के लोग हैं, प्रधानमंत्री जी भी इसी देश के हैं, हम भी इसी देश के हैं। हमारी अलग अलग पार्टियां हो सकती है, अलग अलग विचारधारा हो सकती है, लेकिन जब देश की बात आती है, लोगों की बात आती है, उसके साथ राजनीति नहीं होनी चाहिए। तो लोगों ने देखा कि किस तरह से दिल्ली के अंदर आईएएस अफसरों की हड़ताल करा के दिल्ली का सारा कामकाज ठप करवाना चाहते हैं। और कौन करवाना चाहते हैं? प्रधानमंत्री जी करवाना चाहते हैं। तो इसका संदेश एक तरह से पूरी दुनिया के अंदर गया कि ये हो क्या रहा है, कैसा प्रधानमंत्री है ये जो अपने ही लोगों के ऊपर इस तरह से कर रहा है, अपने देश की राजधानी पे ही ऐसा कर रहा है।
तो ये मैसेज ये पूरे देश ने देखा बैठ के। और आज हड़ताल कैसे खुली? एक फोन कॉल चला गया एलजी हाउस से कि भाई सारे जने मीटिंग में जाओ, सारे जने आ गए। तो ये जो कह रहे थे कि भाई नहीं नहीं हमारा तो कोई वो नहीं है, तुम्हारा ही था सारा, एक मिनट में मीटिंग, सारी हड़ताल खुल गई, एक मिनट भी नहीं लगा, कोई मीटिंग की जरूरत नहीं पड़ी, कोई कुछ नहीं जरूरत पड़ी। एलजी साहब ने कह दिया, वो सोमनाथ भारती अभी मिले थे, वो बता रहे थे कि मेरे को सुबह ही कह दिया था एलजी ने आज शाम तक खुल जाएगी। वो कह रहे थे कि शाम तक, तो भाई एलजी साहब ही करा रहे थे हड़ताल। तो अगर दिल्ली का उपराज्यपाल हड़ताल करवाएगा आईएएस अफसरों की, तो ये तो बड़ी गलत बात है। तो दोस्तों अभी आज ये एक छोटी जीत है, आईएएस अफसर हड़ताल पे थे। दूसरी बात मैं ये भी कह दूं, हमारे अफसर बहुत अच्छे हैं, आईएएस अफसर बहुत अच्छे हैं, 99% आईएएस अफसर बहुत अच्छे हैं, एक आध परसेंट तो हर समाज के अंदर गलत लोग होते हैं। हमने इतने सारे जो काम किए, बिजली, पानी, शिक्षा, स्वास्थ्य, ये कैसे किए? हम थोड़ी कर सकते थे, अफसरों के जरिए किए, इन्हीं अफसरों ने साथ मिलकर किए। लेकिन ये हमें प्राइवेट में आके बताते थे जी हमें काम करने से रोका जा रहा है, हमें काम कर, ऊपर से एलजी आवाज से बोले जी एलजी के यहाँ से धमकियां आती हैं कि केजरीवाल की मीटिंग में गए तो छोड़ेंगे इनकी। तो ऐसे कैसे काम करते हैं हम लोग? 4 महीने से हम लोग चुप बैठे थे कि यार दबा जाओ दबा जाओ, बात करके सॉल्व कर लो, बात करके सॉल्व कर लो। फिर लगा कि अब तो इसको तो पब्लिक में लाना पड़ेगा। दूसरा, जो देश की लगभग सारी पार्टियों ने, भाजपा और कांग्रेस को छोड़ के सारी पार्टियों ने समर्थन दिया, उनको सबको हम दिल से कहते हैं। सो अब जो हम लोगों ने इतने सारा संघर्ष किया है, अब ये दिल्ली को पूर्ण राज्य दिला के रहना है। तो मुझे लगता है ये पूरा जो एपिसोड था ये एक तरह से भगवान ने, हाँ तैयारी थी, भगवान ने कहा है ये जिम्मेदारी तुम लोगों की है, इसके लिए तैयार हो जाओ। तो आज कुछ वो लेटर्स वगैरह दिए गए थे, वो लेटर्स तो इसलिए थे कि हड़ताल खत्म की जाए। अब वो लेटर्स को थोड़ा बदल देंगे, 2-3 दिन के बाद दोबारा मीटिंग बुलाएंगे और गोपाल जी इसके बारे में थोड़ी बताएंगे।